हमारे देश की सरकारें टैक्स पेयर्स को साफ पानी और साफ हवा तक नहीं दे पाती।
कल केंद्र सरकार ने बजट पेश किया, ऐसा बजट जिसकी हालत बेहद नाजुक है। तमाम विपक्षी नेता जो हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन सबसे पहले सवाल खड़ा होता है कि मिडिल क्लास को हर बार की तरह सरकार ने फिर से झुंझुना पकड़ा दिया। बीएसपी सुप्रीमो मायावती के साथ साथ तमाम नेताओं ने सवाल किया कि आखिर देश की जनता को क्या मिला, देश की 80 करोड़ जनता को क्या मिला, 80 करोड़ जनता के साथ साथ 140 करोड़ जनता के हाथ में क्या थमाया, टैक्स पेयर को क्या मिला। सोचिए, यहाँ तक कि टीवी अखबार के एंकर तो सरकार की पोल खोलने लगे हैं। मैं बात कर रही हूँ सुधीर चौधरी की। जी हाँ, सुधीर चौधरी की बदलती हुई भाषा बता रही है कि सरकार बेहद ज्यादा नाजुक हालातों में चल रही है। जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव ने कहा था कि सरकार, ये एनडीए सरकार अगस्त तक गिरने वाली है, उसके आसार दिखाई देने लगे हैं। और राहुल गांधी ने कहा ये बजट जनता के लिए नहीं बल्कि कुर्सी बचाओ बजट है। जी हाँ, जनता की थाली खाली है, दो स्टेट के सीएम की थाली में पकोड़ा और जलेबी परोसने का काम किया। मल्लिकार्जुन खड़गे ने लगातार सरकार से सवाल पूछे, लेकिन सोचिए टीवी अखबार में बैठे जातिवादी मनुवादी पत्रकार किस तरीके से लकड़ी की तरह सीधे हो गए हैं। वही जो नोटबंदी के फायदे गिनाते थे, जो लगातार सरकार की लीपा पोती को छुपाने का काम करते थे, अब वही तमाम सरकार की पोल खोलने के लिए एंकर्स जो है टीवी स्क्रीन पर सरकार के पोल खोलते हुए नजर आ रहे हैं। बजट की हालत ये हो चुकी है कि अब गोदी मीडिया भी डिफेंड नहीं कर पा रही है। सुधीर चौधरी जो सरकार के हर निर्णय के फायदे गिना दिया करता था, अब उसने भी हथियार डाल दिए। सुधीर चौधरी भी बजट पर सरकार को रोस्ट करते हुए कहते हैं कि नए टैक्स स्लैब में आपको 650, 867 और 1517 रुपए का फायदा होने वाला है। अब आप तय कर लीजिए आप इतना पैसा कहाँ निवेश करेंगे। क्या आप इससे नई गाड़ी खरीदेंगे, क्या इससे मकान खरीदेंगे, क्या इससे जमीन खरीदेंगे? सुधीर चौधरी ने जैसे तक मजाक बना दिया, बस इसी से आप बजट की सच्चाई समझ लीजिए। सोचिए, टैक्स पेयर को, मिडिल क्लास वर्ग को इस बजट में सरकार ने सिर्फ झुंझुना पकड़ाया है। अच्छे दिन लाने का वादा करने वाली भारतीय जनता पार्टी, डबल इंजन सरकार, डबल विकास की बार-बार दुहाई देने वाली सरकार किस तरीके से फ्लॉप साबित होती हुई दिखाई दी है। कुछ लोगों ने तो कहा कि ये कांग्रेस का रिपीटेड मैनिफेस्टो है जो भारतीय जनता पार्टी की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कल संसद के अंदर पेश किया। सुधीर चौधरी को क्या हो गया है? सरकार टैक्स पेयर को साफ पानी, हवा तक नहीं दे पाती, यकीन नहीं हो रहा। आप ये वीडियो देखिए। सोचिए जिस तरीके से पिछले 10 सालों में टीवी अखबार ने नतमस्तक हो गई थी, घुटने टेक दिए थे, अब वो भी रीढ़ की हड्डी की तरह सीधे खड़े होते हुए दिखाई दे रहे हैं और सरकार से सवाल कर रहे हैं। इससे अंदाजा लगाइए जो लगातार देश के प्रधानमंत्री कहते थे कि मजबूत सरकार चाहिए, मजबूत सरकार चाहिए, अब किस तरीके से मजबूत सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। बजट कैसा है इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि गोदी मीडिया भी इसे डिफेंड नहीं कर पा रहा। सुधीर चौधरी जो सरकार के हर निर्णय के फायदे गिना दिया करता था, उसने भी हथियार डाल दिए। तो आज तक पे सुधीर चौधरी किस तरीके से सरकार से सवाल पूछ रहे हैं। चंद्रशेखर आजाद ने पूछा है कि दलित वर्ग के लिए, शेड्यूल ट्राइब के लिए इस बजट में क्या था। मुसलमानों को तो दरकिनार ही कर दिया है। सोचिए किस तरीके से धर्म के नाम पर लगातार उनको टारगेट किया जा रहा है। कैसे विधानसभा चुनाव के लिए हिंदू मुसलमान मुद्दे को गरमाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जब बात आती है शिक्षा की, रोटी की, रोजगार की, अच्छे अस्पताल की, तो सरकार आपको झुंझुना पकड़ाने का काम करती है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा एस टी एस सी कल्याण निधियों का फंड गाय और धार्मिक स्थलों के लिए उपयोग करना दिशा निर्देशों का उल्लंघन है। धन का उपयोग यह कार्य वंचित समुदाय के विकास को कमजोर करता है, यह असंवैधानिक है। सोचिए S T S C OBC वर्ग के लिए जो पैसे मिले थे, सरकारी जो पैसा था, उसको जानवरों के विकास पर लगा दिया। यह है हमारे देश की व्यवस्था। नेपाल के काठमांडू में एक बार फिर विमान क्रैश हो गया, जिसमें लगभग 19 लोगों की मौत हो गई। तो ये बड़ी खबर है और काफ़ी ज़्यादा दुखद भी कि एक विमान क्रैश में 19 लोगों की घायल होने की खबरें हमारे सामने आ रही है। सोचिए फिर से एक बार किसानों को रोका गया। वही किसान जो हमारी थाली में खाना, सब्जी, रोटी, दाल, चावल, आटे के लिए तमाम मौसम के तपती धूप से लेकर बरसात, सर्द तक सारे मौसमों का वो किस तरीके से सामना करते हुए संघर्ष के बावजूद आपका पेट भरने का काम करते हैं। आज उनको फिर से केंद्र सरकार ने, भाजपा सरकार ने रोकने का काम किया, राहुल गांधी से मिलने तक नहीं दिया। सोचिए मोदी सरकार को किस बात का डर सता रहा है कि तमाम लोग दिल्ली आ सकते हैं, बस किसान दिल्ली नहीं आ सकता। आखिर किसानों से इतनी नाराजगी क्यों, किसानों से इतना डर क्यों? राहुल गांधी ने किसान नेताओं को संसद में अपने ऑफिस में इनवाइट किया था। राहुल गांधी ने मीडिया को बताया कि उन्हें आने के लिए अलाउ नहीं किया क्योंकि वो किसान है, मगर कुछ ही देर बाद अंदर आने की परमिशन मिल गई और 12 किसान नेताओं का डेलीगेशन प्रतिपक्ष राहुल गांधी से मुलाकात करने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन उनको रोक दिया जाता है।
जब तक कास्ट सेंसस नहीं होता है तभी हमारे भाइयों को, हमारे बहनों को आरक्षण मिलने वाला नहीं है।
आरक्षण का मुद्दा भी आज संसद में गरमाया। बाबा साहब ने हमें संविधान दिया, इस संविधान के तहत पिछड़े वर्गों को आरक्षण मिला, लेकिन पिछले कई दशकों से हम देख रहे हैं कि सरकारी कंपनियों का निजीकरण और आरक्षण खत्म करने की कोशिश हो रही है। महाराष्ट्र में भी मराठा और धनगर आरक्षण की मांग उठ रही है, इसलिए सरकार जल्द से जल्द जातिगत जनगणना कराए ताकि लोगों को आरक्षण मिल चुक मिल सके। तो आरक्षण जो है वो बड़ा मुद्दा बन चुका है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है कि सरकार का बजट किस तरीके से दम तोड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से मोदी सरकार का विकास जो है वो रेंगता हुआ आपको कहीं ना कहीं गलियों में जिस तरीके से गड्ढे दिखाई देते हैं, उसी तरीके से मोदी सरकार का विकास आपको दिखाई देगा। मोदी सरकार के बजट में किसी भी राज्य को कुछ नहीं मिला। जिस जिस राज्य को लोगों ने भाजपा को नकारा, उस राज्य को इस बजट में कुछ नहीं मिला। सबकी थाली खाली और दो राज्यों की थाली में पकौड़ा और जलेबी। ये बजट सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने के लिए किया गया है। नायडू और नीतीश से मोदी जो है घबरा रहे हैं। ये कुर्सी बचाओ बजट है। जिस तरीके से बीजेपी का खदेड़ा जिन जिन राज्यों में हुआ, सोचिए अयोध्या के लिए विकास करने वाले थे, अयोध्या को स्मार्ट सिटी बनाने वाले थे, अयोध्या को तमाम बड़ा चढ़ा के वोट पाने के लिए क्या कुछ नहीं किया, लेकिन इस बजट में अयोध्या को, उत्तर प्रदेश को दरकिनार कर दिया। अंदाजा लगाइए कि भारतीय जनता पार्टी कितनी स्वार्थी पार्टी है। बजट में दो राज्यों को छोड़कर किसी भी राज्य को कुछ नहीं मिला। ये बजट किसी को खुश करने के लिए नहीं, कुर्सी को बचाने के लिए पेश किया गया है। इसलिए इंडिया गठबंधन पूरे देश में इस बात का विरोध करेगी। मोदी सरकार का बजट भेदभावपूर्ण है, देशवासियों के साथ अन्याय है, हम इसके खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं। संसद के गेट पर मजबूत विपक्ष किस तरीके से प्रदर्शन कर रहा है, यही खूबसूरती है। दो बार से सरकार में मोदी जो है वो तानाशाही की चरम सीमा पर पहुंच चुके थे। सोचिए, अब कहते हैं मजबूर होकर कि विपक्ष मेरा गला दबाना चाहता है। ये मोदी जी का कुर्सी बचाओ सत्ता बचाओ बदला लो बजट है। इस बजट में देश के 90% राज्य, 90% से अधिक लोग अलग थलग कर दिए गए। देश का बजट बीजेपी की सत्ता को बचाने के लिए है, ना कि जनता की भलाई के लिए। और सोचिए मोदी ने किस तरीके से पुरानी पेंशन बहाली पर लोगों को निराश कर दिया है। सरकारी कर्मचारियों की एक बेहद जायज मांग नहीं मानी जाएगी, ओपीएस नहीं मिलेगा। अब सरकारी कर्मचारी अपनी मांग मनवाने के लिए आगे क्या रणनीति बनाएंगे, देखना दिलचस्प होगा। देश की राजधानी जंतर मंतर में सोचिए 300 से भी ज्यादा दिन तक लोग धरना देते रहे, पुरानी पेंशन फिर से शुरू की जाए, लेकिन सरकार की कान पर तो जू तक नहीं रेंगती। सबकी थाली खाली, दो लोगों की थाली में पकोड़ा और जलेबी। मल्लिकार्जुन खड़गे ने आज सरकार की नाक में नकेल कस दी है।
कल बजट पेश हुआ, उस बजट में किसी स्टेट को कुछ नहीं मिला और सबके थाली खाली और दो के थाली में पकौड़ा और ये दो छोड़ के किसी को नहीं मिला कुछ।
माननीय खड़गे
और विपक्षी नेता जमकर सरकार का विरोध कर रहा है, क्योंकि सरकार ने फिर से जनता को अपने बजट में झुंझुना पकड़ाने का काम किया। इस वीडियो पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और मोदी के इस बजट से क्या आप वाकई खुश हैं? अगर आप नाखुश भी हैं तो कौन सी मोदी सरकार की वो बात है जो आपको निराश करती है, ये भी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।